नमस्कार दोस्तों, आप सबका स्वागत है आपके अपने चैनल Govt Exam Study में। आप सभी की परीक्षा की तैयारी कैसी चल रही है? मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग बहुत ही बेहतर ढंग से अपनी परीक्षा की तैयारी को कर रहे होंगे। दोस्तों यहाँ पर हम लोग UPPCL के इंग्लिश के प्रैक्टिस सेट लगातार कर रहे हैं, जो कि आपको देखने के लिए मेरे चैनल की प्लेलिस्ट पर जाना पड़ेगा। वहाँ पर मैंने UPPCL executive assistant की प्लेलिस्ट बना रखी है, वहाँ से जाकर आप प्रीवियस सारे प्रैक्टिस सेट, साथ ही में जो टॉपिक्स मैंने पढ़ाए हैं जैसे कि figure of speech, phrasal verb, noun, pronoun, जो भी चीज़ें पढ़ाई हैं, कंप्यूटर पढ़ाया है, वो सब आपको वहाँ से मिल जाएगा। एक बार जाकर उस प्लेलिस्ट को ज़रूर देख लीजिएगा, डेफिनेटली आपको हेल्प मिलेगी। तो शुरू करते हैं अपने प्रश्नों को। देखिए दोस्तों, पहला प्रश्न यहाँ पे है एंटोनिम। एंटोनिम का मतलब क्या होता है? विलोम पता पूछा जा रहा है। कंसिस्टेंट का विलोम क्या होगा? तो देखिए आपको पता होगा कंसिस्टेंट का मतलब होता है, एक तो होता है लगातार, जैसे मैं कहूँ आपको पढ़ाई में कंसिस्टेंसी रखनी है अगर आपको सिलेक्शन लेना है तो, यानी कि रोज़ करना है आपको किसी काम को। या फिर कंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? एक समान, जैसे हमने कोई चीज़ दो चीज़ों को मिलाया और उसके बाद बोलते हैं कंसिस्टेंसी उसकी सेम रखनी होती है, यानी कि वो उसी तरह से घोलना है कि वो उसके अंदर घुस जाए, ठीक है। उसका ऑपोजिट क्या हो जाएगा? साफ साफ दिख रहा है आपको, इनकंसिस्टेंट। क्या हो जाएगा दोस्तों? इनकंसिस्टेंट। इनकंसिस्टेंट का मतलब क्या होता है? भिन्न, अलग कोई चीज़ हो उसे बोलते हैं इनकंसिस्टेंट, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं। नेक्स्ट है दोस्तों the rain fell in sheets. यहाँ पे आपको देखिए फिगर ऑफ स्पीच बताना है। मैंने आपसे बता रखा है प्रीवियस ईयर की मैंने एनालिसिस एक की हुई है, आप में से कई लोगों ने उसे बहुत अप्रिशिएट भी किया है, इसीलिए मैं आपको रिकमेंड करूंगी एक बार जाके जो मैंने subject wise previous year analysis करी उनको ज़रूर देखिएगा, आपको बहुत ज़्यादा हेल्प मिलने वाली है। क्योंकि मैंने तीन चार साल के पेपर्स को एनालाइज एनालाइज करके फिर बताया है कौन से टॉपिक ज़्यादा आते हैं एग्जाम्स में और उस हिसाब से आप पढ़ाई करके स्कोर कर सकते हैं अच्छे अंक, ठीक है। तो रेन फेल इन शीट्स, आपको पता है रेन जो है वो शीट्स में तो नहीं गिरती, वो कैसे गिरती है? तो बूंदों में गिरती है, ड्रॉप्स में गिरती है। लेकिन यहाँ पे हमने क्या करा है, कौन सा फिगर ऑफ स्पीच यूज़ किया है? यहाँ पर दोस्तों हमने यूज़ किया है मेटाफर। टू का सी हो जाएगा। मेटाफर क्या होता है? मेटाफर होता है जब आप सीधे किसी चीज़ को बोल ही देते हैं। जैसे हमने कह दिया हार्ट ऑफ स्टोन, पत्थर का दिल किसी का, तो दिल तो किसी का पत्थर नहीं होता है, लेकिन क्योंकि उसने काम ऐसे कुछ होते हैं कि हमने बोल दिया होता है उसको हार्ट ऑफ स्टोन, तो वो क्या होता है आपका मेटाफर होता है। देखिए यहाँ पूरा अच्छे से समझा नहीं रही हूँ, आप जाके एक बार चैनल की प्लेलिस्ट पे छोटी सी वीडियो है फिगर ऑफ स्पीच देख लीजिएगा, समझ में आ जाएगी और अच्छी भी लगेगी आपको। आगे देख लेते हैं दोस्तों, मीनिंग पूछा जा रहा है हाईलाइटेड फ्रेज की। The tree had fallen across the rail line holding up all train services. मैंने बताया आपसे अगर हाईलाइटेड फ्रेज आपका वर्ड मतलब इसमें दिया हुआ है सेंटेंस में, तो उसको निकालना मीनिंग आसान होता है। अगर सीधे पूछा जाए होल्डिंग अप तो एक बार कंफ्यूजन हो सकती है। क्या लिखा है? ट्री जो है वो रेल लाइन के अक्रॉस फॉल हो गया है, गिर गया है, उससे क्या होगा? Holding up all train services delay होगा। क्या होगा थ्री का आपका? डिलेइंग ऑल क्या कहते हैं ट्रेन सर्विसेज। अगर हम बात कर लें स्कूप, स्कूप का मतलब क्या होता है? पहले खबर दे देना किसी चीज़ की। तो अगर ट्रेन रेल लाइन पे पटरी पे ट्री गिर गया तो पहले तो खबर नहीं हो जाएगी, ठीक है। पिकिंग का मतलब होता है उठाना, ब्रेकिंग का मतलब तोड़ना, ठीक। तो ऑप्शन ए सही हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं दोस्तों, उसके बाद क्या है?
नेक्स्ट है आपके पास grammatically correct order of words बनाने हैं to for a people to for a meaningful sentence. जैसे पहला सेंटेंस लिखा हुआ है never taught me the recent event in high places to trust people, ये तो गलत ही लग रहा है। दूसरा देख लीजिए वहाँ क्या लिखा हुआ है, in places never trust to people taught me the recent event, ये भी गलत है। सी आपका बिल्कुल सही है, the recent event taught me never to trust people in high places, ये बिल्कुल सही ऑप्शन दिख रहा है आपको। तो आपको सब चीज़ ऐसे क्वेश्चन से घबराना नहीं है, बस सेंटेंस पढ़िएगा, बाकी हम लोग यहाँ प्रैक्टिस करते रहेंगे। मुझे उम्मीद है कि आप सभी उसका प्रैक्टिस सेट करने के बाद लगातार करते रहेंगे ना, बहुत अच्छी इंप्रूवमेंट हो जाएगी आपकी इंग्लिश की। नेक्स्ट देख लेते हैं इसके बाद, choose the correct direct form of the following sentence, she thought the film did not depict the truth. इसका क्या होगा दोस्तों? इसका होगा A option, I think the film did not depict the truth she said. ठीक है, तो ये बिल्कुल सही इसका आंसर है। बाकी इसमें से कोई भी आपका नहीं होता, सारे पढ़ के भी देखेंगे ना तो आपको कोई सही नहीं मिलेगा। नेक्स्ट देख लेते हैं इसके बाद, सिनोनिम पूछा गया आपसे हेटफुल का। तो हेटफुल का मतलब क्या होता है? घृणित। ठीक है, कोई काम जो आपका अच्छा नहीं होता उसको बोलते हैं घृणित। अब देखिए यहाँ पे एक एक जो चीज़ है आपको मीनिंग सबकी पता होगी ना तो आप वैसे भी निकाल लोगे। जैसे लायर का मतलब क्या होता है? लायर का मतलब झूठा होता है, कोई झूठ बोलता है उसे हम बोलते हैं ना लायर। क्रिटिकल का मतलब क्या होता है? जटिल। कोई कंडीशन आपकी क्रिटिकल होती है तो उसको बोलते हैं जटिल। इंट्रोवर्ट मतलब अंतर्मुखी, जो कि किसी से ज़्यादा बातचीत नहीं करते, ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं? अपने में रहते हैं, उन्हें इंट्रोवर्ट बोलते हैं। ठीक है, तो इसका क्या आपको दिख रहा है सिनोनिम? इनमें से तो कोई नहीं, इसका मतलब जो ये सी वाला ऑप्शन है डिटेस्टेबल, इसका मतलब ही होता है घृणा करने के योग्य। मेरा ये मतलब है कि अगर आपको मीनिंग नहीं भी पता है लेकिन एक बेसिक जो चीज़ों की मीनिंग पता है तो भी आप ऑप्शन निकाल सकते हैं एलिमिनेशन वाले मेथड से। ठीक है, सिक्स का सी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, we had not reached our destination dash sunset, तो क्या होगा? बाय सनसेट। ठीक है, we had not reached our destination by sunset, seven का डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं क्या है, identify the correct homophone words to be used in the following sentence. Homophone का मतलब क्या होता है दोस्तों? ऐसे वर्ड जिनकी क्या हो, बोलने के जो आप बोला जाए तो वो एक ही जैसे लगे लेकिन उनकी मीनिंग स्पेलिंग डिफरेंट हो। जैसे मैंने यहाँ पे लिखा the dash on display at the dash was not good enough for the queen, तो क्या होगा? The fare on the display. इस फेयर का मतलब क्या होता है? किराया। इस फेयर का मतलब क्या होता है? किराया। The fare on display at the fair, Mela, was not good enough for the queen. तो बोलने में देखिए दोनों फेयर है, लेकिन पहले फेयर का मतलब किराया है और दूसरे फेयर का मतलब मेला है। ऐसे प्रश्न भी आपके एग्जाम में बहुत पूछे जाते हैं, तो आपको इन पर भी बहुत ध्यान देना है। टफ नहीं आएंगे, बहुत आसान से ही आते हैं, लेकिन आपको ये है एग्जैक्ट मीनिंग दोनों की पता होनी चाहिए। नेक्स्ट देख लेते हैं, the books in my bag weigh a ton. तो ये क्या बता रहा है? आप फिर फिगर ऑफ स्पीच पूछी गई है आपसे, इसलिए बार बार कह रही हूँ। फिगर ऑफ स्पीच की प्लेलिस्ट पड़ी हुई है, बहुत छोटी सी वीडियो है, लेकिन आप लोग जाकर ज़रूर उसको देखिएगा, डेफिनेटली आपको बहुत उससे हेल्प मिलने वाली है। ठीक है, क्या बोला? The books in my bag, जो किताबें मेरे बैग में हैं वो लगभग एक टन होंगी। लेकिन आप बताइए किताबों का वजन कभी भी इतना नहीं हो सकता, लेकिन हाँ उसने बहुत भारी के लिए डिनोट कर दिया कि लगभग एक टन के बराबर हो गई। तो इसमें कौन सा होगा बताइए? इसमें होगा आपका हाइपरबोल। हाइपरबोल क्या होता है दोस्तों? हाइपरबोल होता है अतिशयोक्ति अलंकार, किसी बात को बहुत बढ़ा चढ़ाकर कहना उसको कहते हैं हाइपरबोल। तो ये क्या है? Books in my bag weigh a ton, nine का बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए उसके बाद क्या है, टेन आपका question, which sentence from the given options has the same meaning as the following sentence, is that a question at all. मतलब वो पूछ रहा है क्या ये क्वेश्चन भी है, इसका मतलब इसकी मीनिंग कौन सी होगी? This is not a question, ठीक है, टेन का ए हो जाएगा, ठीक है, this is not a question. इसी बात पे क्या पूछा गया, is that a question at all, तो टेन का ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, which sentence from the given options has the same meaning as the following sentence, बताइए। He made a movement that almost could not be noticed, उसने ऐसा मूवमेंट किया जो लगभग किसी ने नोटिस ही नहीं किया, मतलब किसी के द्वारा नोटिस ही नहीं कर पाया गया। ग्रॉस का मतलब क्या होता है? ग्रॉस का मतलब टोटल होता है, कोई भी चीज़ कुल जो बोलते हैं उसको ग्रॉस बोलते हैं। क्लियर का मतलब साफ साफ दिखना, वो तो यहाँ होगा ही नहीं। फिर क्या है रॉबस्ट, रॉबस्ट का मतलब समझिए मजबूत होती है कोई चीज़ को बोलते हैं रॉबस्ट या एनर्जेटिक। तो कौन सा ऑप्शन बचा यहाँ पे? D, imperceptible. Imperceptible का मतलब क्या होगा दोस्तों? इम्परसेप्टिबल का मतलब होता है लगभग जो चीज़ आप नोटिस ना कर पाए उसे बोलते हैं इम्परसेप्टिबल, ठीक है। तो इलेवन का आपका क्या हो जाएगा? डी हो जाएगा, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, इसके बाद हमारा क्या क्वेश्चन है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए, एंटोनिम पूछा जा रहा है आपसे कट का। कट का मतलब क्या होता है? किसी चीज़ को काटना या कम करना, उसे बोलते हैं कट। जैसे हम लोग बोलते हैं ना कि हमें महंगाई बढ़ रही है तो अपने सामानों में कटिंग करनी चाहिए अब, ठीक है, प्राइस में कट हो रहा है। तो ऐसे इसका क्या होगा, इसका उल्टा क्या होगा? एंटोनिम मतलब उल्टा, इंक्रीज, बढ़ोतरी। किसी ने बढ़ोतरी को क्या बोलेंगे आप, उसका उल्टा क्या हो जाएगा? कट का इंक्रीज। नेक्स्ट देख लेते हैं फिर, गॉड is present everywhere. तो यहाँ पे क्या है, यहाँ पे आपको इसकी वन वर्ड सब्सटीट्यूशन करना है। गॉड हर जगह प्रेजेंट है तो क्या बोल सकते हैं? सुप्रीम मतलब सर्वोच्च पावर। ओवर राइडिंग मतलब क्या होता है? ओवर राइडिंग का मतलब होता है दोस्तों कि आप किसी को निरस्त कर पाएँ, किसी चीज़ को निरस्त कर पाएँ, उसे बोलते हैं ओवर राइडिंग। एवरीवेयर मतलब हर जगह, प्रेजेंट एवरीवेयर का मतलब क्या है? सभी जगह जो चीज़ रहे, जो चीज़ हर जगह प्रेजेंट रहे उसे क्या बोलते हैं दोस्तों? उसे बोलते हैं ऑमनी प्रेजेंट। ट्वेल्व का क्या हो जाएगा? डी आंसर हो जाएगा, ठीक है, ट्वेल्व का डी आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए इसके बाद, गॉड is present everywhere, फिर इसका क्या हो जाएगा? ऑमनी प्रेजेंट, थर्टीन का भी डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, I am dash weak to get up from bed, तो क्या होगा? I am too weak, मैं इतना वीक हूँ, इतना ज़्यादा वीक हूँ कि मैं बेड से उठ भी नहीं सकता। तो फोर्टीन का क्या हो जाएगा? फोर्टीन का आपका डी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, नेक्स्ट है he was sure the boss would haul him over the coals for his mistake, मतलब वो एकदम श्योर था। और यहाँ पे आपको अंडरलाइन ईडियम की मीनिंग बतानी है। Haul him over the coals, इसका मतलब क्या होता है? डांटना, किसी को बहुत बुरी तरह डांटना, उसको बोलते हैं haul him over the coal. वो जानता था कि उसने जो गलतियाँ की हैं उसके लिए उसका बॉस उसे बहुत बुरी तरह से डांटेगा। The boss would give him a severe scolding for having made the mistake. तो फिफ्टीन का क्या हो जाएगा? फिफ्टीन का बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, the scooters were The scooters were fed up with the patient who had imaginary symptoms and ailments. Who had imaginary, scooters नहीं, मैं कहती गड़बड़ है यहाँ पे, कुछ डॉक्टर्स होगा, ठीक है, क्या होगा, डॉक्टर्स। The doctors वर, यहाँ पे डी होगा, the doctors were fed up with the patient, जिनके पास इमेजिनरी सिम्टम्स होते हैं और इमेजिनरी एलिमेंट होते हैं। ऐसे लोगों को क्या बोलते हैं दोस्तों, ऐसे लोगों को बोलते हैं हाइपोकॉन्ड्रिक। क्या बोलते हैं, हाइपोकॉन्ड्रिक, हाइपोकॉन्ड्रियाक बोलते हैं। सॉरी मैं तो गलत भी स्पेलिंग भी लिखी हूँ यहाँ पे, हाइपोकॉन्ड्रियाक है, वही तो हाइपोकॉन्ड्रियाक। इसका मतलब क्या होता है, इसका मतलब होता है रोग भ्रमी, जिनकी बीमारी के लक्षण हमेशा क्या हो, काल्पनिक हो, मतलब उनको कुछ हुआ नहीं लेकिन उनको लगता है कि मुझे ये भी हो रहा, मुझे वो भी हो रहा। तो डॉक्टर्स ऐसे लोगों से क्या होता है, एकदम परेशान हो जाते हैं। हिप्नोटिस्ट का मतलब क्या होता है, हिप्नोटिस्ट आपने सुना होगा, हिप्नोटाइज कर लेना, सम्मोहन में किसी को बांध लेना, उसे बोलते हैं हिप्नोटाइज, ठीक है। चिरोप्रैक्टर क्या होता है, जो हाथ का वैद्य होता है, ठीक है, उसे बोलते हैं चिरोप्रैक्टर। सर्जन कौन होता है, जो ऑपरेशन वगैरह करता है। तो सिक्सटीन का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए क्या है उसके बाद। एंटोनिम पूछा गया है सेज का। तो पहले बताइए सेज का मतलब क्या होता है दोस्तों, सेज का मतलब होता है आपका बहुत ज्ञानी कोई, उसे बोलते हैं सेज, ठीक है। साधु वगैरह के लिए भी ये यूज़ होता है वर्ड सेज आपका। इसका ऑपोजिट पूछा जाए तो क्या हो जाएगा, फूल। फूल का मतलब मूर्ख हो जाएगा, लीडर का मतलब नेता, प्रीस्ट का मतलब साधु या सन्यासी, और बेगर का मतलब क्या हो जाएगा, बेगर का मतलब भिखारी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं। एंटोनिम पूछा गया है आपसे ऑसम का। ऑसम का एंटोनिम क्या है बताइए जल्दी से। ऑसम का एंटोनिम क्या होगा, देखिए ऑसम का मतलब होता है दोस्तों कोई चीज़ शानदार होती है, उसे हम बोलते हैं ऑसम, ठीक है। जैसे आप लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो, मुझे पता है आप सभी लोग, मैं बोलूँगी ऑसम वर्क, आप सभी लोग बहुत अच्छे से पढ़ाई कर रहे हो, वेरी गुड, ठीक है। इसका ऑपोजिट क्या होगा, देखिए ब्रिलियंट का मतलब भी तेज होता है, तो ब्रिलियंट नहीं होगा। ह्यूज का मतलब क्या होता है, ह्यूज का मतलब बहुत ज़्यादा विशाल कोई चीज़ है, तो वो भी यहाँ पे नहीं होगा। ऑर्डिनरी अगर हम बात करें तो ऑर्डिनरी होगा, ठीक है। ऑसम कोई चीज़ बहुत अच्छी है, बेहतर है, और कोई चीज़ ऑर्डिनरी है तो ये क्या होगा, उसका उल्टा हो गया। वंडरफुल मतलब भी बहुत शानदार चीज़ हो गई, तो इसका क्या हो जाएगा, एटीन का सी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, he said that he would come to help her, ठीक है। तो इसका क्या हो जाएगा, इसका पूछा जा रहा है आपसे दोस्तों कि इसका आप डायरेक्ट फॉर्म बताइए। देखिए क्वेश्चन में नहीं लिखा है मैंने, लेकिन आपको देख के समझ में आ जा रहा होगा कि डायरेक्ट ही पूछा होगा। He said that he would come to help her, तो इसमें क्या होगा दोस्तों, इसका बी हो जाएगा, I will come to help her he said, ठीक है, I will come to help her he said. Nineteen का बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए, he walked into the clinic looking like the living dead, figure of speech यहाँ पे क्या होगा बताइए। तो यहाँ पे दोस्तों हो जाएगा आपका फिगर ऑफ स्पीच ऑक्सीमोरॉन। अब देखिए मैंने ऑक्सीमोरॉन भी आपको पहले ही बता रखा है, मैं इसीलिए बार बार कह रही हूँ कि आप लोग फिगर ऑफ स्पीच की प्लेलिस्ट जाकर जरूर देख लीजिएगा। लिविंग डेड का मतलब क्या हुआ, दोनों चीज़ें क्या आपस में ऑपोजिट हैं, ठीक है। जैसे मैंने बताया था डिफीनिंग साइलेंस, यानी कोई अगर साइलेंस इतना तेज हो कि आपको बहरा कर दे हो नहीं सकता। तो लिविंग डेड का मतलब क्या हुआ कि जो जो क्या कहते हैं, कैसे क्या वो उसमें मरे हुए इंसान की तरह, तो मरा हुआ जीव जीव कैसे हो सकता है, तो ये आपका क्या है, कॉन्ट्रडिक्टरी है, यानी कि ये आपका ऑक्सीमोरॉन है, ठीक है, ट्वेंटी का ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लीजिए उसके बाद, she was too good to true, इसका मतलब क्या है? She was so good that it could not be true, ठीक है। उसने कहा she was too good to true, इसका मतलब क्या है? इसका मतलब है कि वो इतनी ज़्यादा अच्छी है कि ये बात सच हो ही नहीं सकती। इसका क्या हो जाएगा? ट्वेंटी वन का ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं उसके बाद twenty two, I had to go to the butcher who had promised me some fresh goat. यहाँ भी क्या करना है? यहाँ भी आपको दोस्तों होमोफोन वर्ड्स को यूज़ करना है। I had to go to meet the butcher, M double E T, meet the butcher who had promised me some fresh goat meat, ठीक। तो ट्वेंटी टू का क्या हो जाएगा? ट्वेंटी टू का आपका ए हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं, at last we can be alone together. अब बताइए अलोन टुगेदर का मतलब क्या हुआ? फिर वही बात हो गई ऑक्सीमोरॉन वाली बात, अलोन भी है और टुगेदर भी है, ऐसा तो हो नहीं सकता कि अलोन भी रहे टुगेदर भी रहे, तो ये क्या हो जाएगा आपका ट्वेंटी थ्री का ए ऑक्सीमोरॉन हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं उसके बाद, looking at him it was obvious that he was drowning in a sea of grief, which figure of speech applies to the highlighted phrase. बताइए कौन सा इसमें से हाईलाइटेड फ्रेज बता रहा है? Sea of grief. Sea of grief का मतलब क्या हुआ? समुद्र के सागर में, समुद्र के सागर नहीं सॉरी, दुख के सागर में, ठीक है, दुख के सागर में। दुख के सागर का मतलब क्या होगा दोस्तों? पर्सोनिफिकेशन, क्योंकि सागर को दुख नहीं होगा, ठीक है, दुख आपको होता है, लेकिन हमने उसे क्या दिया, उसको बोल दिया सी ऑफ ग्रीफ, दुखों के सागर में वो फंस गया है, डूब रहा है। तो क्या हो जाएगा इसका? ट्वेंटी फोर का सी हो जाएगा पर्सोनिफिकेशन। नेक्स्ट देख लीजिए उसके बाद, choose the correct meaning of the highlighted idiom in the given sentence. He was sure that the boss would haul him over the coals for his mistake. The question लग रहा रिपीट हो गई, यही क्वेश्चन हमने ऊपर किया था। क्या मतलब था? Haul him over the coals का मतलब था सीवियर स्कोल्डिंग, बहुत ज़्यादा डांट लगाना, उसे क्या बोलते हैं? Hauled him over the haul him over the coals for his mistake. Next देख लीजिए इसके बाद क्या है, which word can substitute the highlighted phrase in the given sentence. He made a movement that almost could not be noticed. इसका क्या हो जाएगा आंसर? इसको मैंने लगता पहले करा लिया है। Almost could not be notice यानी कि क्या हो जाएगा? इम्परसेप्टिबल। ट्वेंटी सिक्स का क्या हो जाएगा? ट्वेंटी सिक्स का आपका डी हो जाएगा, इम्परसेप्टिबल, ठीक है। चलिए इम्परसेप्टिबल का मतलब पीछे मैंने आपको समझा दिया अच्छे से है। नेक्स्ट देख लीजिए, the two friends were like peas in a pod, which figure of speech applies to the highlighted phrase. बताइए क्या होगा इसका? देखिए two peas in a pod, इसका मतलब क्या है? दो लोग जो एकदम अलग हों, ठीक है, दो लोग जो अलग हों, ठीक है, दो लोग सॉरी अलग नहीं, दो लोग जो सेम हो, like peas in a pod का मतलब है जो लोग सेम हो, जिनकी स्ट्रैटेजी, जिनकी टिपिकल हर चीज़ जो वो सेम हो लगभग, उन्हें क्या बोलते हैं? उन्हें बोलते हैं हम लोग इसी चीज़ पीस इन अ पॉड, ठीक है। जो लोग जनरली सिमिलर होते हैं टिपिकली जिनकी चीज़ें की मिलती उसे बोलते हैं क्या? पीस इन अ पॉड, ठीक है। चलिए नेक्स्ट देखिए, two friends were like peas in a pod, his face is like the moon. चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं इसका क्या हो जाएगा इसका दोस्तों, इसका क्या होगा? इसका आपका सिमिली हो जाएगा। ट्वेंटी सेवन का क्या हो जाएगा? ए सिमिली। सिमिली का मतलब एज या लाइक लगा होगा तो क्या हो जाएगा वो आपका सिमिली हो जाएगा। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, which word can substitute the highlighted phrase in the following sentence. I must find out all the select she is hiding, ठीक है, सीक्रेट्स she is hiding. देखिए यहाँ पे सीक्रेट्स होगा, यहाँ पे सीक्रेट्स कर दीजिए। अब हम हमने क्या किया, फिर आपसे हाईलाइटेड फ्रेज की मीनिंग पूछी जा रही है, इसमें क्या कुछ हो रहा है, इसमें ऐसा हो रहा है कि एक आदमी से मैं मिला जो कि सारे सीक्रेट्स जानते हैं जो वो लड़की छुपा रही है। I must find out all the secrets she is hiding. Twenty eight का क्या है दोस्तों, ट्वेंटी एट का आपका डी है। ट्वेंटी एट का क्या है, ट्वेंटी एट का आपका डी है, ठीक है, ट्वेंटी एट का आपका डी है। देखिए इसका क्या होगा दोस्तों, मैंने गलत बता दिया आपको। इसका क्या होगा, इसका होगा I must find out all the secrets she is hiding. तो क्या होगा बताइए इसका, इसका होगा जो भी सीक्रेट वो हाइड कर रही है, जो भी वो सीक्रेट्स हाइड कर रही है, जो भी वो सीक्रेट हाइड कर रही है उसका पता लगवाना। तो पता लगाने का मतलब क्या होगा, discover. I must discover all the secrets she is hiding. Examine का मतलब किसी चीज़ की जांच करना, परीक्षण करना। पुलिस का मतलब आप जानते ही हैं। और पैक्ड का मतलब क्या होता है, चुनना किसी चीज़ को, ठीक है, चुनना। तो I must find out all the secret she is hiding. इसका क्या होगा, ट्वेंटी एट का बी हो जाएगा। नेक्स्ट देख लेते हैं ट्वेंटी नाइन का क्या हो जाएगा दोस्तों। आपसे फिर यहाँ पूछा गया हाईलाइटेड फ्रेज की मीनिंग बतानी है। I had he had been sent to an institution for the mentally ill, ठीक है। उसने क्या कहा कि मैंने सुना है कि उसको कहाँ भेज दिया गया, जहाँ पर मेंटली इल को रखा था वहाँ पर। इसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन क्या होगा बताइए जल्दी से। इसका वन वर्ड सब्सटीट्यूशन क्या होगा, इसका क्या होगा, एसाइलम। क्या होगा, सी, एसाइलम। एसाइलम का मतलब क्या होता है दोस्तों, institution for the mentally ill organisation, ठीक है, मेंटली इल के लिए होता है ये। क्या है आपका ट्वेंटी नाइन का सी है, ठीक। चलिए नेक्स्ट देख लेते हैं, और ये आपका आखिरी क्वेश्चन है आज का। Select the most appropriate synonym for the given word. Synonym का मतलब क्या होता है दोस्तों, सिनोनिम का मतलब होता है आपका पर्यायवाची, यानी कि स्पेक्टेक्युलर। ये क्या होता है दोस्तों आपका, ये भी अप्रोप्रिएट सिनोनिम है for the given video. Magnificent का मतलब क्या है बताना आपको, मुझे बताइए। मैग्निफिसेंट का देखिए पहला ही मैंने बता दिया सही है, स्पेक्टेकुलर। स्पेक्टेकुलर क्या होता है दोस्तों, ऐसे भव्य बहुत शानदार कोई चीज़ हो उसे बोलते हैं मैग्निफिसेंट, ठीक है। और उसके अगर हम देखा जाए उसके सामने कोई चीज़ हो तो बहुत ही अच्छी हो, लेकिन क्योंकि उसके सामने की वजह से क्या होती है वो चीज़ बेकार हो जाती है। तो क्या हो जाएगा आपका स्पेक्टेकुलर, ठीक है। थर्टी का क्या हो जाएगा, ए हो जाएगा। तो मुझे उम्मीद है कि आप सभी को क्लासेस बहुत पसंद आई होंगी। प्लीज़ अगर चैनल पर नए होंगे तो सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और अपने दोस्तों के साथ शेयर करिएगा। देखिए दोस्तों पंद्रह और सोलह को जितने लोग मुझे पता है यूपी पीसीएल की तैयारी करें, आप सभी लोगों का पेट का एग्जाम है, किसी का पंद्रह को है तो किसी को सोलह को है। उस दिन दो दिन मैं कोशिश ये करूँगी कि दो दिन फिर आपकी कोई क्लासेस ना हो। और सोलह से दोस्तों हम लोग सोलह से हम लोग लाइव क्लास डेली चलाएंगे। डेली में हम लोग क्या करेंगे, डेली कंप्लीट प्रैक्टिस सेट कराऊंगी आपको अब मैं, ठीक है। डेली प्रैक्टिस सेट कंप्लीट करा दूंगी दोस्तों। मुझे पता है एग्जाम तक आपको बहुत मोटिवेशन आ चुका होगा। तो बस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, अपने दोस्तों से शेयर करिए इस वीडियो को, ज़्यादा से ज़्यादा लोगों को शेयर कर दीजिए। और कोई भी क्वेरी हो तो हमसे पूछ सकते हैं कमेंट सेक्शन में या तो आप टेलीग्राम ग्रुप में। धन्यवाद।